नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। पूरा देश जन्माष्टमी के जश्न में डूबा हुआ है। इस बीच Mumbai में एक बड़ा हादसा हो गया। Mumbai के बोरीवली वेस्ट में शुक्रवार को एक चार मंजिला इमारत ढह गई, जिसमें कई लोगों के दबने की खबर है। यह हादसा बोरीवली वेस्ट के साईं बाबा नगर में हुआ है, जहां गीतांजलि नाम की एक चार मंजिला इमारत ढह गई। इमारत के ढहते ही धूल का गुबार चारों तरफ फैल गया और किसी को कुछ समझ ही नहीं आया कि अचानक ये हो क्या गया। मौके पर अफरा तफरी मच गई, लोग इधर-उधर भागने लगे, आसपास रह रहे लोग दहशत में आ गए। आनन फानन में दमकल विभाग और पुलिस को इसकी सूचना दी गई। सूचना के बाद मौके पर फायर ब्रिगेड की टीम और पुलिस पहुंची। मौके पर तुरंत राहत और बचाव का काम शुरू कर दिया गया। बताया जा रहा है कि तकरीबन 40 साल पुरानी इस बिल्डिंग के आसपास कुछ लोग रह रहे थे। फिलहाल ये सूचना नहीं मिल पाई है कि घटना में कितने लोग हताहत हुए हैं। वहीं हादसे की सूचना मिलते ही मौके पर फायर ब्रिगेड और पुलिस की तमाम गाड़ियां भी पहुंच चुकी हैं। राहत और बचाव का काम युद्ध स्तर पर चल रहा है। मलबे में दबे लोगों को निकालने की कोशिश की जा रही है। पुलिस के कई बड़े अधिकारी भी मौके पर मौजूद हैं। घटना के बाद से मौके पर भारी संख्या में लोग भी मौजूद हैं। आपको बता दें कि काफी पुराना और जर्जर होने के कारण बिल्डिंग को पहले ही खाली कर दिया गया था। इसके बावजूद कहीं कोई फंसा ना हो, इसे लेकर फायर ब्रिगेड चेकिंग कर रही है। फिलहाल मौके पर दमकल की आठ गाड़ियां, दो बचाव वैन, एक आरएएफ वाहन और तीन एम्बुलेंस मौजूद हैं। आपको बता दें कि तीन दिन पहले भी Mumbai के ही मुलुंड इलाके में रात पौने आठ बजे के करीब नानेपाड़ा स्थित मोती छाया बिल्डिंग में एक घर की छत गिरने से बड़ा हादसा हो गया था। इस हादसे में दो लोगों की मौत हो गई थी। मरने वालों में तिरानवे साल के नथालाल शुक्ला, सतासी साल की एक महिला आरकी बेन देवशंकर शुक्ला थी। इससे पहले इसी साल नौ जून को ही Mumbai के बांद्रा में एक इमारत गिर गई थी। उस हादसे में एक शख्स की मौत हुई थी, जबकि सोलह लोग घायल हुए थे। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website W W W dot the J B T dot com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।